अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मुझे कहते हैं दिलावर अंजुम और आप देख रहे हैं English with Dilawar. आज की इस वीडियो में हम जो पोएम डिस्कस करने जा रहे हैं उसका नाम a dream within a dream. इसको लिखने वाले जो राइटर हैं उनका नाम है जी Edgar Allan Poe. इनका अपनी वाइफ के साथ बहुत गहरा ताल्लुक था, बहुत गहरा कनेक्शन था। इस वजह से ये इमोशनली बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हुए वाइफ की डेथ के बाद और बहुत ज़्यादा यानी कि परेशानी का सामना इनको करना पड़ा। अब इसी सैडनेस के अंदर इन्होंने ये पोएम लिखी। जो टाइटल है a dream within a dream, दो दफ़ा वर्ड ड्रीम यूज़ हुआ है। ये देखिएगा, ये सिम्बॉलिकली या मेटाफोरिकली इसको ड्रीम को कंपेयर किया जा रहा है लाइफ के साथ या फिर ड्रीम को कंपेयर किया जा रहा है मोमेंट्स के साथ। अब यहाँ पे ये चीज़ का क्लियर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि ड्रीम को आप कैसे कंपेयर कर सकते हैं लाइफ के साथ। इनमें कुछ ना कुछ ऐसे एलिमेंट्स होने चाहिए जो कॉमन हो। इम्परमानेंस, इम्परमानेंस का मतलब क्या होता है? इम्परमानेंस मीन्स कि जिसमें मुस्तकिल मिजाजी ना हो, यानी हमेशा ना रहने वाली। ख्वाब हमेशा नहीं रहते, इसी तरह ज़िंदगी हमेशा नहीं रहती। अगला कैरेक्टरिस्टिक्स जी सब्जेक्टिविटी है। जो लम्हात होते हैं या जो ड्रीम होती है ये सब्जेक्टिव क्यों है? लाइफ भी सब्जेक्टिव है, यानी कि आप अपनी ज़िंदगी खुद जीते हैं, आपकी ज़िंदगी कोई और नहीं जीता। इसी तरह आप अपनी ज़िंदगी के चाहे खुशी के लम्हात हों या गम के लम्हात हों, आपने खुद उसको पास आउट करना है, कोई और उसको पास नहीं करेगा। इन द सेम वे आपने अपना ख्वाब खुद देखना है, ऐसे नहीं होता कि आपके साथ कोई दूसरा शख्स भी बैठ के आपका ख्वाब देख सके, नहीं। तो ये वजह है जी ड्रीम को लाइफ के साथ क्यों मेटाफोरिकली कंपेयर किया गया या ड्रीम को जो आपकी ज़िंदगी के अंदर जो लम्हात हैं उसके साथ क्यों मेटाफोरिकली कंपेयर किया गया, अब आपको समझ में आ गया होगा। Take this kiss upon the brow. अब यहाँ पे एक चीज़ आपने ज़हन में रखनी है कि जो पोइट है वो अपनी वाइफ से डिपार्ट हो रहे हैं, वो अपनी वाइफ से अलग हो रहे हैं। अलग होते हुए यहाँ पे पहले स्टेंजा के अंदर इस चीज़ को वो एक्सेप्ट करेंगे कि जो वाइफ कह रही थी वो ठीक कह रही थी। और वो क्या बात है, वो यहाँ पे ब्राउ का मतलब है जी फोरहेड, यानी कि अपने माथे पे एक बोसा लेते जाओ। And imparting from you now, और अब मैं आपसे जुदा होता चला जा रहा हूँ। पार्टिंग मतलब यानी कि फेयरवेल, जुदा होना, अलग होना। This much let me avow, avow का मतलब क्या होता है? अवाओ का मतलब है एक्सेप्ट। अब मुझे इस बात को तस्लीम कर लेने दो, यानी कि जुदाई के टाइम पे, अलग होने के टाइम पे वो जो डिपार्चर है वो डेथ का डिपार्चर हो सकता है, और पॉसिबली वही है क्योंकि पोइट की वाइफ की डेथ दो साल पहले हुई और उसी बात को ये दोबारा से रीनरेट करने की कोशिश कर रहे हैं। And you are not wrong who deem, deem means consider, तुम गलत नहीं थी जिसने क्या कंसिडर किया था। That my days have been a dream. My days से मुराद क्या है यहाँ पे? लाइफ। मेरी ज़िंदगी जो है वो एक ख्वाब की मानिंद है। अच्छा, अब जब इंसान से दूसरे इंसान जुदा होते हैं, चाहे वो मर के होते हैं, तो वो मैसेज ये नहीं कि बोल के दे रहे हैं, वो सिंबॉलिकली मैसेज दे रहे हैं। जैसे मैं यहाँ से चला गया, अब तुमने भी जाना है इस दुनिया से। और अब ये जो वाइफ है ये उसको एक सिंबॉलिकली मैसेज कन्वे करके जा रही है कि जैसे मैं ख्वाब बन गई और तुम्हारी ज़िंदगी भी एक ख्वाब की मानिंद है, तुम भी एक ख्वाब बन जाओगे। अब यहाँ पे I hope कि स्टेंजा का जो पहला पार्ट है वो क्लियर हो चुका है। नेक्स्ट पार्ट में हम देखते हैं जी येट।
अब चले मान लेते हैं जिंदगी ख्वाब की मानिंद है, इसके बावजूद if hope has flown away, उम्मीद चली गई है, यानी कि आप डिसअपॉइंट हो गए हैं। ख्वाब में कोई डिसअपॉइंट हो सकता है? नहीं हो सकता ना। लेकिन अगर आप हो गए हैं इन अ नाइट, चाहे वो रात में ख्वाब था, डे या दिन की बात है, विजन या नन, किसी भी सिचुएशन के अंदर जब आप होपलेस हो गए, आप कहते हैं दुनिया क्या है, लाइफ क्या है, वो एक ड्रीम है, और ड्रीम में आप होपलेस हो गए, is therefore the less gone, क्या ये कम नुकसान की बात है? बहुत बड़े नुकसान की बात है कि आप ख्वाब में मायूस हो गए, ख्वाब में डिसअपॉइंट हो गए। अब यहाँ पे पोइट क्या कहते हैं, all that we see और सीम, जो कुछ हम अपने इर्द गिर्द देख रहे हैं या उसको जो है परसीव कर रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, is but a dream within a dream. वो जो मोमेंट्स हैं वो भी ड्रीम की मानिंद हैं, और जो हमारी लाइफ है वो भी एक ड्रीम की तरह से है। क्यों? अगर आप अपने बचपन की बात करते हैं कि अब आपका बचपन जो है क्या आप उसको वापस ला सकते हैं? बिल्कुल भी नहीं। वो अब आपके लिए क्या है, एक ख्वाब की मानिंद है। अब हम मूव करते हैं जी नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। नेक्स्ट स्टैंजा में क्या लिखता है, I stand amid the roar. Amid का मतलब क्या होता है? In the middle of. Roar किसको कहते हैं? धाड़। जैसे शेर की धाड़ दी होती है, उसकी आवाज़ जो है बहुत शोर हो रहा है, शोर के दरमियान में मैं मौजूद हूँ। पोइट कह रहा है शोर के दरमियान में मौजूद हूँ। किस चीज़ का शोर है जी? Of a surf-tormented shore. शोर किसको बोलते हैं? बीच को, किसी किनारे को कहते हैं, ठीक है। सर्फ टॉर्मेंटेड अनोइंग, यानी समुंदर का किनारा है और समुंदर के किनारे पे बहुत शोर है और वहां पे पोइट इस वक्त मौजूद है। अब फिर क्या होता है? And I hold within my hand grains of golden sand, और मेरे हाथ के अंदर क्या है? सैंड। अब ये जो गोल्डन सैंड्स है बेसिकली यहाँ पे ये सिंबॉलिकली बता रहे हैं जिंदगी के अच्छे लम्हात होना मेरे पास मौजूद हैं, ठीक है। अब उसके बाद क्या होता है? How few yet how they creep, बिल्कुल थोड़े से हैं, उसके बावजूद भी वो मेरे हाथ से निकलते चले जा रहे हैं। Through my fingers to the deep, उंगलियों के दरमियान से होते हुए वो रेत के ज़र्रात मेरे हाथ से छूटते चले जा रहे हैं, मैं उनको रोक नहीं पा रहा। While I weep, while I weep, और इस दौरान क्या है, मैं रो रहा हूँ, मैं परेशान हूँ। Oh God can I not grasp. Grasp का मतलब क्या होता है? होल्ड। उन रेत के ज़र्रात को क्या मैं होल्ड नहीं कर सकता? अपनी ज़िंदगी के अच्छे लम्हात को मैं अपने पास रोक नहीं सकता? Them with a tighter clasp. Clasp किसको बोलते हैं? क्लास्प कहते हैं ग्रिप को। क्या मैं अच्छी ग्रिप के साथ उन चीज़ों को, उन वाक़यात को, उन मोमेंट्स को अपने पास रोक नहीं सकता? This is a question. Oh God can I not save one from the pitiless wave. Pitiless का मतलब क्या है? क्रूअल, बेरहम। बेरहम जो लहर आ रही है, यानी समुंदर की लहर या वक्त के साथ, गुजरते वक्त के साथ मैं उसको रोक नहीं सकता, उसको थाम नहीं सकता। दो क्वेश्चन हो गए। तीसरा क्वेश्चन क्या है? Is all, is all that we see or seem but a dream within a dream. अब पहले स्टेंजा में उन्होंने अपनी वाइफ की, अपनी जो लवर है उसकी बात को एक्सेप्ट किया कि ज़िंदगी जो है वो जस्ट लाइक अ ड्रीम है, और सेकंड स्टेंजा के एंड पे वो ये क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि क्या वाकई हमारी ज़िंदगी एक ख्वाब की मानिंद है या वो रियलिटी है? डिफरेंट क्वेश्चंस ये जो है पोएम आपके ऊपर छोड़ के जाती है। अब हम इसको आगे मूव करते हैं थीम्स पे। इसकी तीन इंपॉर्टेंट थीम्स हैं जो आपने जहन में रखनी है। पहला है जी theme of loss. Theme of loss का क्या मतलब है कि आपकी स्ट्रेंथ आपके पास हमेशा नहीं रहेगी। आपकी जो है, आपके रिलेटिव्स, आपके रिश्ते, आपके बचपन, आपकी ताकत, हर चीज़ आपके पास नहीं रहेगी। उसने आप एक ना एक दिन चले जाना है। जस्ट लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो कि पहले स्टेंजा के अंदर क्या था, यानी कि उसका जो है वो डिपार्चर की बात हो रही है। Again it is a loss. Hand में उसने जो है वो ग्रेन्स ऑफ सैंड पकड़े हैं और वो उसके हाथ से निकलते चले जा रहे हैं। That is also what loss. यहाँ पे अगला जो है passage of time is another important theme. Passage of time क्या है कि वक्त के साथ साथ चीज़ें आपके पास से जाती हैं, यानी कि टाइम की बड़ी इंपॉर्टेंस है। ये नहीं होता कि फ़ौरन आपसे चीज़ चली जाती है, but through the passage of time वो वक्त के साथ साथ उसके हाथ में जो रेत मौजूद है, वो लम्हात हैं, वो भी जा रहे हैं। वक्त के साथ साथ वो अलग होते चले जा रहे हैं। तो ये दूसरा इंपॉर्टेंट थीम है। तीसरा यहाँ पे नेचर ऑफ रियलिटी। ये एक यानी कि रियलिटी और परसेप्शन की तरफ क्वेश्चन कर रहे हैं कि रियल क्या है और जो है वो ड्रीम क्या है। क्या आपका बचपन रियलिटी था? अगर आपका बचपन रियलिटी था तो अभी वो कहाँ है? वो तो अब एक ड्रीम बन गया ना, उसको अब आप वापस नहीं लेके आ सकते। इन अ सिमिलर वे हमारे जो रिलेटिव्स हैं जो अब इस दुनिया में नहीं है, हमसे जा चुके, उसको हम रियलिटी समझते थे, लेकिन अब तो वो एक ख्वाब की मानिंद हो गए ना। तो इस वजह से क्वेश्चन पूछ रहा है ये पोएट हम लोगों से कि लाइफ क्या रियल है या ड्रीम है। फर्स्ट स्टेंजा में क्या है, वो एक्सेप्टेंस लेकर आता है, और सेकंड स्टेंजा के अंदर क्या है, क्वेश्चंस फ्रॉम द ऑडियंस कि रियलिटी है या ड्रीम है। अब जो इसकी पैराफ्रेज है, इसकी Rhyming Scheme है, इसकी जो लिटरेरी devices हैं, वो सारी की सारी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो दोस्तों अच्छी लगी है तो इसको शेयर करना है, अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करना है और इसके साथ साथ बेल आइकन ज़रूर दबा देना है आपने, ताकि मेरे आने वाली नेक्स्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा, बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।